हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल जिसका नाम है शिवानी शर्माई इंडो इटैलियन तो आप सब कैसे हैं आई होप सब ठीक ठाक हो तो शुरू करते हैं आज का व्लोग तो आज का जो वीडियो है वो बेस्ट है जैसे पुरानी वीडियो की तरह ही इंडिया टू इट जाते हैं तो मैंने एक जैसे लिस्ट बनाया है जो सवाल मुझे से पूछ रहे हैं तो ये सारा वीडियो उस पिस वेश्क्ष Ryan till तो यह , सिसक्ति है कि मैंने टिकट कहा से और के रियाences कि अट्राय की के अरजिन जन्यानों फ़ैसी है जो आजिन्ट टिकट लेकिते हैं , तो मैंने उससे जाने का और आने का रिटर्न टिकट पहले ही ले लिया था , तो मेरी वापसी 16 प्रेलकुल थी, लेकिन जब हम यहां से गए थे तब दो दिन पहले का COVID का जो test report valid होती थी, लेकिन जब हम इंडिया गए तो rule change हो गया, एक दिन पहले वाली चाहिए थी 72 hours की, लेकिन हमारे agent ने यह बात हमें update नहीं की, हम दो दिन पहले का report ले गए और उन्होंने ह हमें airport पे का कि आपका तो report एक दिन लेट है, तो आपको यहीं airport पे अभी कराता पड़ेगा rapid test, तो airport के बाहर ही उन्होंने जैसे COVID test की teams बनाई हुई है, हर flight का जैसे अलग-अलग team है, तो हमें gate number 8 पे भीजा गया था, जो लफ्तान साकी कर रहे थे, तो वहां पे rapid test में जैस की नहीं हो, क्योंकि हमें कोई symptoms नहीं थे, तो हमने दुबारा वो टेस्ट किया, तो हम दुबारा आ गए, तो वह कहते है, आप लाइट में तो जा नहीं सकते हो, और आपके ममी डैडी ने आपके साथ travel किया, तो वह भी जा नहीं सकते, तो फिर उन्होंने हमें का कि हम आप को call center का number देते हैं, आप उनसे अपनी ticket refund करा लेना, क्योंकि आपकी तो गलती नहीं है, आप एरपोर्ट पे आये थे, तो हमने ऐसे ही किया, और फिर उन्होंने हमें का आपको आप 14 दिन का quarantine मस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आपका record डल गया है, आपको उससे पहले ticket नहीं म कर सकते हैं, आपको एजेंट से ही करना पड़ेगा, तो फिर हमने अपने एजेंट से contact किया, तो उसने लफ्तात सावालों को email करी, और उन्होंने मेरी और मेरी सिस्टर की तो refund कर दी ticket, लेकिन मेरे ममी डैडी की हमें थोड़ा एक्स्रा पे करना पड़ा, तो उसके बाद ज उन्होंने उसी को आगे postpone करके हमें पहली जुलाई की दी, वो भी cancel होगी, फिर उन्होंने उसी ticket को extend करके हमें 20 जुलाई थी, जो कि finally, मतलब वो उड़ी, तो finally, जैसे फिर उसी ticket से, मतलब हमने कोई नया ticket वहां जाके इंडिया में नहीं खरी था, हमारी जो यहीं की return ticket थी उसी को उन्होंने आगे से आगे, आगे से आगे पोस्पॉन करते करते हैं, उसी से ही हम वापिस आएं, तो ऐसे मतलब ticket की यह मेरी कहानी है, तो दूसरा सवाल जो है, दूसरा सवाल है कि कौन सी airline safe है, या कैसे मतलब जाना safe है, तो इस टाम तो सिर्फ तीन airline जो की direct चल रही है, और उसमें भी जो nationality holder है, red passport है, वो ही जा रहे हैं, या जिनके पास काफी दिर का residence है, लेकिन मैंने आज जैसे आर्टिकल पड़ा है, उसमें इधर उदर से वाया फिर से जाने लग गई है, तो एक flight आई है Albania, Albania से, तो वो पहले Albania आपको लेके जाएगी, इटली के प इतली आपको quarantine होना है, तो मतलब अब flight चल तो रही है, इधर उदर से यह है कि फिर आपकी 2-3 stay होगी, थोड़ा आपको time लंबा पड़ेगा, तो जो लोग फसे हैं, वो मतलब ऐसे इधर उदर से अब start हो रहा है, लेकिन जो direct flight है, वो यही तीन है, और दूसरा यह है, जो इतली का foreign minister है, उसने इसको जो बैन था, इसको extend करके 31st अगस्त कर दिया है, अभी तक जो इनका normal schedule चलता था, फ्लाइट्स का, वो अभी तक नहीं open हुआ है, इतली अभी भी अपने उस पर ही strict है, तो 31st के बाद मेबी वो कुछ रूस बनाएं, मेबी कुछ फ्लाइट्स लोग जाके आक्रोश तो कर रहे है, इस चीज पर जैसे मुद्दा बन रहा है, तो मेबी शायद government कुछ decide कर ले अगस्त के बाद, और ये जो तीनो एरलाइन्स चल रही हैं, लफ्तांसा, KLM, और Air France, ये दिली से, बैंगलोर से, चिन्नाई से, और मुंबई से चल रही है, औ ये सब तो था, फ्लाइट से रिलेटेड इन्फरमेशन, अब यहां पहुँच कर, काफी लोग मुझसे पूछ रहे हैं, कि कोवीड होटल में भी आपको कॉरेंटाइन करेंगे ही, करेंगे, अभी भी ये सिस्टम चल रहा है, तो हर सिटी का अलग-अलग है, जैसे मैं विर दोना इनका ये सिस्टम है, कि अगर एरपोर्ट पे जब आपका कोवीड टेस्ट करते हैं, अगर आप नेगटिव आ रहे हो, तो आपको घर का कोरेंटाइन कहते हैं, और वो भी दस दिन का, और अगर आप पोजिटीव आते हो, तो रोम में उन्होंने एक कोवीड होटल ब होटना है, कई चाहे नेगटिव भी हो पोजिटीव हो, वो आपको कोरेंटाइन होटल में करेंगी, करेंगी, तो अब विरोना का तो ये सिस्टम है, अब जो बैरगम उतरते हैं, बरेशय उतरते हैं, हर सीटी का जैसे अपना-पना उन्होंने रूल बनाया हुआ है, और द आपको समझाते हैं, कि आपने अब इस रिपोर्ट का क्या करना है, आपने घर आते ही सबसे पहले, ULSS 9, हमारा जैसे हर सीटी का अपना होता है, हमारा 9 है, तो ULSS 9 पर ULSS 9 पर आपको रिजिस्टेशन करनी है, और वो जो आपकी रिपोर्ट है, वो अटेच करनी है, और य इतने भी बन, मतलब जैसे चार जाने है, तो चारों का अलग अलग आपका रिजिस्टेशन होगा, दूसरा स्टेप इसके बाद क्या है, कि आपको ये करने के बाद उसी दिन जिस दिन आप वापिस आई, ये सब आपको उसी दिन करना और जुरूर करना है, तो दूसरा medical certificate बना कर देगा, जो आप अपने job पे दे सकते हो, यहाँ पर भी वो आप बेज सकते हो, as a proof कि आप जैसे इतने से इतने दिन तक आप quarantine होगे, आप इतने तरीक को यहाँ पहुँचे हो, तो वो करना भी बहुत जुरूरी है, फिर 10 दिन के quarantine के बाद, आपको जैसे 10 दिन के जो 10 दिन के बाद आपका COVID टेस्ट होगा, उसका appointment वो आपको call करके खुद देंगे, तो जो आप नंबर एयरपोर्ट पे जब आपका COVID टेस्ट होता है, वो हर बंदे का एक फोर्म परते हैं वहाँ पर आपसे नंबर लेते हैं, तो नंबर बहुत द्यान से देना, क्योंकि उसी पर ये call आता है, जैसे तो जैसे अब हमारे वो किसी भी एक बंदे को फोन करके और सब की appointment दे देते हैं, तो हमें जैसे हमारे डैडी के फोन पर फोन आया था, तो फिर उन्होंने हमें खुद से ही जो 11 दिन था हमारा, उसकी हमें उन्होंने खुद से ही appointment दे दी थी औ और जो कोरेंटाइन के बाद होता है, यह सफ्री होता है, तो जब आप वहां पर जाते हो, अपना COVID टेस्ट करवाने, 11 दिन, तो आपको वहां पर लाइन लगी होती है, जैसे वहां पर सारे लोग कोई अपना certificate बनाने आया है, कोई कुछ करने आया है, तो वहां एक लंबी लाइन लगी होती है, तो आपको वेट करने का कोई जुरूरत नहीं है, आप सीधा अपने टाइम पर जाओ, और जो काउंटर है, उस पर जाके उसको बताओ, भी हमारा आज का अपॉइंटमेंट है, वो चेक करेगी, और ओविसली वो गोवर्मेंट ने अपने आप ही अल् फिर आपका डॉक्टर आपको जैसे खुद फोन करता है, या वो आपसे खुद कोंटेक्ट करता है, कि भी आपकी रिपोर्ट नेगेटिव है या पोजिटिव है, फिर उसके बाद आप अपने जॉब पे बता सकते हो, फिर आप मतलब अपना उसके बाद अपना नॉर्मल रूटीन में आ जाते हो, तो ये सब चीजे जो हैं करनी जरूरी है, नहीं तो आपको जैसे जब हमको ये से फोन आया था, तो उन्होंने हमें बोला, सब कुछ समझाई, इंस्ट्रक्शन दी, कि अब आपने बिल्कुल बाहर नहीं निकलना है, आप कैसे रह रहे हो, आपके गर में कौन-कौन है, वो आपसे सारी डिटेल्स लेते हैं, और उन्होंने हमें कहा था कि तुम 24 घंटे अपनी गरानी में, हम कभी भी आके चेक कर सकते हैं, तो वो सारा आपसे डिटेल लेते हैं, तो इस करके बैतर ही क्या बाहर ना निकलो, क्योंकि जुर्माना भी बहु क्योंकि आजकल यही नया नया टॉपिक है, तो इसके बारे में पढ़ते ही रहते हैं, तो अभी तक तो जैसे कुछ फ्लाइट्स ओपन नहीं हुई है, बस यही वो ही चल रहा है, जो जुलाई से शुरू हो रखा है, तो वो ही चल रहा है भी, तो अब 31 अगस्त के बाद, पता लगेगा कि डारेक्ट फ्लाइट्स पहले की तरह नॉर्मल होईंगी, कि क्या रूल बनेगा, क्या होगा, तो यह था मेरा वीडियो, तो आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज लाइक, शेर, कॉमेंट और सब्सक्राइब तो माई यूट्यू झाल